कल निवाड़ी में समाजवादी पार्टी की चुनावी जन सभा को संबोधित करने पहुंचे पूर मुख्य मंतरी अकलेश यादव अकलेश यादव के मद्दे परदेश के कैस जन सभा को संबोधित करना था इसी कारणवंश कर्स निवाडी में अखलेश यादव पाच घंटे लेट पहुचे परंतु अखलेश यादव जी को सुनने के लिए निवाडी की जनता लगतार इंतिजार करती रही उनके आनी के बाद उनको सुनकरी वहाँ से वापस लोटी अखलेश यादव ने कॉंग्रेस पर हमला बोलता हुए का कि कॉंग्रेस और बाचपा एक ही अंके दो पहल हुए है उन्होंने निवाडी की जनता से मीरा दीपक यादव के लिए वोट मांगा और उन्होंने आगरे क्या है कि 28 नवंबर 2018 को साइकिल का बटन दबाकर मीरा दीपक यादव को विजही बनाया इसके बाद पूर विदायक गरोठा दीपक यादव ने बताया कि निवाडी की जनता बहुत परिशान है उन्होंने भाचपा पर हमला बोलता हुए कहा कि निवाडी को जिला बनाने की लॉलीपप भाचपा सरकार ने चुनाओ के समय ही निवाडी की जनता को क्यो दी दीपक यादव ने ये भी कहा कि कॉंग्रेस और भाचपा एक ही है जिस तरह सोनिया गांधी कॉंग्रेस की माली के उसी तरह मैंका गांधी देश के परधान मंतरी जी के साथ है और जिस तरह कॉंग्रेस के सिंधिया जी मद्यपर्देश के मुख्यमंत्री के दाविदार है उसी तरह भाचपार में उनकी बुआ मुख्यमंत्री है दोनों मिलकर सरकार को ट्रांसफर करने का काम करते हैं और जनता का पैसा बरबात करने का काम कर रहा है इसके बाद उन्होंने कहा कि अगर निवारी की जंता उनकी पत्नी मीरा यादब को चुनाओं में विज़े दिलाती हैं तो निवारी को नोड़ा जैसा बनाया जाएगा देखिए यही तो परिवर्तन की लहर है जंतों का भरोसा किस पह है यह जंसमर्तन बताता है आप देख रहे होंगे कि सुबह 11 बजे से लोग आये थे और सामके 6 बजगे नेरा हो गया ठन भी पड़ रही है पर समाजबादी पार्टी के साथ जंडा लिये लोग खड़े हैं यह अकलेश जी से प्रेम करते हैं लोग यह समाजबादी सिद्धान पर भरोसा करने वाने लोग हैं यह समाजबादी साथी हैं जब यह यहां खड़े हैं तो 28 तारीक बूत पर खड़े हो जाएंगे उस दिन सारे दलों का सफाया हो जाएगा हमें भरोसा है क्योंकि पिछले 15 सालों में बीजे पीने निरास किया है आसन बड़े दिये हैं पर पीने तक का पाने का इंतिजाम नहीं है बिजली के नाम पर बिजली मिली नहीं है पर बिल बसूल किये जा रहे हैं मैंने का सब हिसाब किताब चुकता होना है जिले का लोली इनकी कोई योजना नहीं है मैं कह सकता हूँ नोजवानों के पास रोजगार का कप प्रबंद करेंगे इसके लिए कोई इनके पास योजना नहीं है सबका जवाब मिलने वाला है लोगों को मालूम है कि समाजबादी पार्टी के समर्तन से सरकार बनेगी तो समाजबादी पार गरीमों की मेहनत का पैसा है अगर जनता ही कर्ज में डूबी है तो उस पैसे का दूसरी जगह क्यों पहले सबसे पहले उन्हें कर्ज से मुक्त करेंगे पढ़ाई पूरी तरह मुक्त होनी चाहिए उत्तरप्रदेश की तरह सिचाई माफ होनी चाहिए एक तो किसानी खेती पढ़ाई प्रदी नहीं बसुल कर रहे हैं मैं कह सकता हूं इनी सब वजों से बहुत सारी संभावनाय लोग समाजवादियों में देखते हैं हमने कहा निवाडी से अपार संभावनाय है निवाडी जहासी सहर के नजदीक है और हमने कहा सिर्फ थोड़ी सी रणीती की आव पहले तो आए नहीं जब समय दे दिया अगलेजी में उनमें क्या फरक है आज अगलेजी की साधी की सालगिरा है लेकिन वह सालगिरा में नहीं गए निवाडी के लोंग बीच में अगर हेलिकॉप्टर नहीं आ पाया तो चंदेरी से आये हैं बाई रोड सोच सकते हैं आप चंदेरी से चलकर यहां से 200 किलिमिटर दूर एक सभा करने आते हैं रात के समय अब कहां कहुँचेंगे कैसे घर कहुँचेंगे क्या होगा प्रग्राम यह फरक है हमने कहा ना कि लोग कमिंट्मिंट क्या है कमिंट्मिंट है वादा किया तो निवाएंगे जहां तक उनके झालने का सवाल है हमने का जिलाने ही जाकी रहे बाट करनी सकते हैं क्योंकि 15 शाल लूटा है लोगों को बर्बाद किया है लोगों गईव्य lol हो बचपन मज़तों बर्बाद के 5 सालों में कंवे क्रोडों नौजवानों का मजदुर बनाक्रण बसन मारे जा रहा हैह। आखिर करते क्या रहे आप जरीवों के पैसे से विवस्ता बना नहीं थी उनके साथ धोका किया है अब जबाब जमीन पर ही मिलेगा मिलकुल एक है आप देख सकते हैं इंद्रा गांदी जी की बड़ी बहु सोनिया गांदी काग्रेस की मालेख है जनता की गरी महत के पैसे को बरबाद कर रहे हैं लेकिन जनता जागरू बदलाव चाहती है बदलाव आएगा और मैंने कहा तीसरे रास्तों से ही बदलाव आए हैं जब तक ये बनी बनाई विवस्ता नहीं उखड़ेगी नहीं विवस्ता जनम नहीं ले सकती और बहुमत के लिए भी हमने कहा लोगों से कहा कि बहुमत का इनका मिजाज बदल दो बहुमत इन्हें अहिंकारी बना रहा है बहुमत इन्हें राजा की तरह निर्णा लेने के निड़ा लेने के लिए बाद कर रहा है मैं कह सकता हूँ कमजोर सरकार बनाओ जो गरीब और किसानों के लिए मजबूत प्रस लेड़े बना गिराओ बहिमान सरकार को चार्टी से दीपक जौरी की रिपोर्ट